Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ ये गॉर्जियस सा makeup लुक शेयर करने वाली हूँ बारात के लिए। तो Wedding के किसी भी फंक्शन में आप इस तरह का कुछ डिफरेंट लुक क्रिएट कर सकते हैं। जनरली वेडिंग्स में सब गोल्डन थीम प्रेफर करते हैं, बट कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको सिल्वर कलर की ज्वेलरी, सिल्वर makeup बहुत अच्छा लगता है। तो ये स्पेशली मैंने उन लोगों को ही डेडिकेट किया है। काफ़ी इजी वे में क्रिएट किया है अफोर्डेबल मेकअप्स के थ्रू। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे स्किन केयर में अपने फेस पे एल्प्स गुडनेस का टोनर अप्लाई किया है, मेरे फेस को एक अच्छा सा ग्लो प्रोवाइड करने के लिए एंड फ्रेश लुक के लिए। एंड इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वैसलीन का लैवेंडर जेल, क्योंकि समर सीज़न है तो मॉइस्चराइजेशन की तो ज़रूरत ऑल टाइम होती है, बट जेल मॉइस्चराइज़र्स बहुत ज़्यादा लाइट वेट होते हैं होते हैं नॉन स्टिकी होते हैं। तो मैंने यहाँ पे जेल मॉइस्चराइज़र अपने फेस पे अप्लाई किया है, काफ़ी अच्छा है, सूदिंग है, रिलैक्सिंग है। नेक्स्ट मैंने अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करने के लिए पर्पल का लिप बाम लाइक अप्लाई किया है। इसके साथ ही मेरा स्किन केयर कंप्लीट होता है। Skin care is the first step before makeup, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे स्टे क्वर्की का प्राइमर ऑयल यूज़ किया है। ये ड्राई स्किन वालों के लिए बिल्कुल सही है, बट ऑयली स्किन वाले इस तरह के प्राइमर ऑयल समर्स में बिल्कुल स्किप कर दीजिए, क्योंकि आपका फेस और भी ऑयली हो सकता है। ड्राई स्किन वाले भी तभी यूज़ कीजिए अगर आपका फेस बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं होता है समर सीज़न में तभी। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एल ए कलर्स का ये पीच करेक्टर। तो अगर आपके डार्क सर्कल्स you know बिल्कुल ब्लैकिश हैं तो आपको ऑरेंज करेक्टर यूज़ करना चाहिए, बट अगर आपके डार्क सर्कल्स मेरे जैसे हैं तो आप पीच करेक्टर भी यूज़ कर सकते हैं। इनकेस ऑरेंज करेक्टर है तो बिल्कुल थोड़े से अमाउंट में आपको अप्लाई करना है, ज़्यादा अप्लाई करेंगे तो आपका फेस का जो कलर है वो और डीप हो जाएगा। एंड साथ ही उससे क्या होगा ना कि आपके फेस में एक डलनेस आ जाएगी, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा जब आप makeup अप्लाई करेंगे। तो मैंने फिंगर की हेल्प से इसलिए ब्लेंड किया है क्योंकि स्पॉन्जेस बहुत सारे प्रोडक्ट अब्जॉर्व कर लेते हैं एंड मैं नहीं चाहती थी कि मेरा प्रोडक्ट ज़्यादा अब्जॉर्व हो। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे फाउंडेशन के लिए यूज़ किया है वेट एंड वाइल्ड का फाउंडेशन। इसमें मेरा शेड है सॉफ्ट बेज, बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है एंड मुझे ऐसा लगता है कि अफोर्डेबल रेंज में एक अच्छा कवरेज प्रोवाइड करने वाला फाउंडेशन है, तो ये सभी लोग ट्राई कर सकते हैं। थोड़ा सा भी लाइट लग रहा है फेस पे, बट जैसे जैसे हम makeup को कंप्लीट करेंगे ना तो ये बिल्कुल मेरे स्किन टोन का हो जाएगा। नेक्स्ट मैंने आईब्रो फिलिंग के लिए मेबलिन की पेंसिल यूज़ की है, क्योंकि मुझे आईब्रोज़ को बिल्कुल नेचुरल रखना था। ऑलरेडी डीप आईब्रोज़ है, जस्ट मैंने एक डेफिनेशन ऐड किया है मेरे आईब्रोज़ में। एंड थोड़ा सा क्लीन लुक प्रोवाइड करने के लिए मैंने यहाँ पे कंसीलर से इसको क्लीन आउट कर दिया है। इससे क्या होगा कि अगर आपके आईब्रोज़ ग्रूम्ड नहीं भी होंगे तो भी आपको एक बहुत ही अच्छा क्लीन लुक मिल जाएगा।
एंड आई makeup और भी ज़्यादा एनहांस होगा, बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से कंसीलर की हेल्प से अच्छी तरह से क्लीन आउट कर लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे कंसीलर यूज़ किया है स्टे क्वर्की का, बहुत ही अच्छा कंसीलर है, अमेजिंग सा प्रोडक्ट है, अफोर्डेबल रेंज में आपके you know जो भी डार्कनेस आपके फेस पे रह गए हैं उसको बहुत अच्छी तरह से कवर करता है, साथ ही बिल्कुल भी आपके फेस को ड्राई आउट नहीं करता एंड ये आपको मीडियम कवरेज प्रोवाइड करता है। तो मैंने अच्छी तरह से इसको ब्लेंड आउट कर दिया है। नाउ क्योंकि कंसीलर अप्लाई किया है तो इसको सेट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे पाउडर यूज़ किया है, पूरे फेस पे नहीं, सिर्फ कंसीलर एरिया पे ही, लाइक कंसीलिंग एरियाज़ पे ही मैंने यूज़ किया है। ऑयली स्किन वाले पूरे फेस पे पाउडर यूज़ कर सकते हैं, बट क्योंकि मेरी ड्राई स्किन है एंड मैं चाहती थी कि मेरा फेस बहुत ज़्यादा मैट नहीं लगे, थोड़ा सा शाइन होना चाहिए, नेचुरल शाइन होना चाहिए, तो मैंने सिर्फ कंसीलर को सेट किया है सो that वो क्रीज ना हो, लाइंस ना पड़े एंड वो ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाए। प्लस पाउडर आपको एक कवरेज भी प्रोवाइड करता है जो कि आपके makeup को और ज़्यादा डिफाइंड वाला लुक प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट मैंने makeup रेवोल्यूशन के पैलेट से ये बहुत ही न्यूड सा शेड पिक करके अपनी क्रीज पे अप्लाई किया है। इसको मैंने एज अ बेस यूज़ किया है आई makeup के लिए। Now this is a basic tip कि जब भी आप कोई भी आई makeup स्टार्ट करते हैं तो उसके पहले कोई भी लाइट न्यूड शेड को इस तरह से क्रीज में अप्लाई करेंगे तो आपका makeup और भी ज़्यादा डिफाइंड लगेगा। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ये ब्लू शेड पिक करके अपने आउटर क्रीज पे, आउटर आई पे अप्लाई किया है, क्योंकि मेरी साड़ी ब्लू कलर की थी तो मैंने ब्लू कलर ऐड किया है। ऑब्वियसली मैंने हर एक makeup में बताती हूँ कि आप कलर्स को अपने साड़ी के, अपने आउटफिट के अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो मैंने बिल्कुल लाइटली पैट किया है एंड ये थोड़ा सा ब्लैक कलर को मैंने आउटर आई पे इस तरह से प्लेस करके एक शेप प्रोवाइड करने की कोशिश की है। थोड़ा सा ओम्ब्रे वाला इफेक्ट आएगा, प्लस आपका आई makeup और भी ज़्यादा इंटेंस लगेगा एंड वेडिंग्स में इस तरह के makeup बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो मैंने इसको ज़रा सा जस्ट इस तरह से शेप अप किया है एंड इसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा कंसीलर लेकर के एक half cut crease kind of draw कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा प्रिसाइज होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप you know makeup में इसको प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपसे बहुत ही ईजीली ये ड्रॉ हो जाएगा। आजकल you know इस तरह के मेकअप्स बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। मैंने ये सिल्वर कलर को पिक करके अपना अपने इनर आई पे इस तरह से प्लेस कर दिया है, क्योंकि मेरे सा, साड़ी में थोड़ा सा सिल्वर का इफेक्ट था तो मैंने इसको ऐड किया है। नाउ इसके साथ ही आई makeup जो है मेरा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। मैंने एक ब्लैक का, काजल लिया है which is from Stay Quirky, उसको मैंने जस्ट अपने वाटर लाइन के बाहर इस तरह से अप्लाई किया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा बिगर आई वाला इल्यूजन चाहिए था एंड मैंने आईलाइनर की जगह पे इसको अप्लाई किया है। बिल्कुल लाइटली, बिल्कुल रफली मैंने इसको ड्रॉ किया है। फिर मैं एक थोड़ा सा ब्लैक आई शेडो को पिक करके काजल को स्मज आउट कर दूंगी, जिससे कि मेरा काजल लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगा, साथ ही आपको एक बिगर आई का इल्यूजन मिलेगा। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। एंड आजकल smoky eyeliner and smoky kajal बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहे हैं। किसी को भी डिफाइंड काजल और लाइनर आप बहुत कम लोगों को ही देखेंगे अप्लाई किए हुए। तो इस तरह से मैंने इसको जस्ट थोड़ा सा स्मोक आउट कर दिया है।
नाउ इसके बाद मैंने यहाँ पे लाइक like, अपने आई makeup के लिए यूज़ किया है white kajal which is again from Stay Quirky affordable range में बहुत ही अच्छा वाइट काजल है। अगर आपको एक वर्किंग वाइट काजल चाहिए जो कि आपकी आईज़ पे विजिबल हो तो आपको इसको ज़रूर ट्राई आउट करना चाहिए। तो मैंने इसको जस्ट अपने वाटर लाइन पे अप्लाई कर लिया है। एंड इसके बाद मैंने मस्कारा के लिए यहाँ पे यूज़ किया है मेबलिन का मस्कारा। तो ये वाटरप्रूफ नहीं है क्योंकि मुझे जस्ट makeup को रिमूव कर लेना था। बट अगर आप makeup कर रहे हैं तो आप हमेशा ही वाटरप्रूफ मस्कारा यूज़ कीजिए जब आप कहीं बाहर जाते हैं तो। एंड बहुत ही अच्छा अमेजिंग मस्कारा है अफोर्डेबल रेंज में। इस, इसमें आपको वाटरप्रूफ वेरिएंट भी मिल जाएगा। फिर मैंने सेम सिल्वर कलर को अपने इनर आई पे इस तरह से प्लेस करके अपने आई makeup लुक को कंप्लीट किया है। uh, बाद में मैं फॉल्सीज भी अप्लाई करूँगी जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे कॉन्टूरिंग के लिए नीका की का कॉन्टूर पैलेट में से लाइट शेड को पिक किया है एंड अपने फेस की कॉन्टूरिंग की है और साथ ही नोज़ की कॉन्टूरिंग करूँगी। ये फेस को बहुत ही अच्छा डिफाइंड वाला लुक प्रोवाइड करता है। एंड आप अपने फेस की अगर कट को समझ जाते हैं एंड आपके फेस में कहाँ पे कॉन्टूरिंग की ज़रूरत है एंड उसके अकॉर्डिंग अगर आप फेस को कॉन्टूर करेंगे ना तो बहुत ही खूबसूरत आपका makeup लगेगा। फिर मैंने यहाँ पे स्टे क्वर्की का lip and cheek colour use किया है शेड नंबर वन में। बहुत ही अच्छा सा न्यूड ब्लश काइंड ऑफ ये कलर आता है, काफ़ी नेचुरल लगता है फेस पे, तो मैंने इसी को अप्लाई किया है एंड बिल्कुल लाइटली मैंने इसको पैट किया है। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे हाइलाइटर के लिए यूज़ करूँगी मेबलिन का मास्टर क्रोम। इसमें मेरा शेड है पिंक शेड, तो मेरे पास इसका गोल्डन कलर भी है, वो भी बेहद खूबसूरत है। बट क्योंकि मैंने makeup को थोड़ा सा वाइट टोन रखा है तो मैंने यहाँ पे पिंक कलर की हाइलाइटर यूज़ की है। नाउ वेडिंग्स में, ओकेजन्स में आप चाहें तो बहुत सारा हाइलाइटर अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि पिक्चर्स लेने होते हैं, काफ़ी सारी लाइटिंग होती है, तो आर्टिफिशियल वाला एज सच लुक नहीं आता। बट अगर आप घर के किसी छोटे मोटे फंक्शन के लिए रेडी हो रहे हैं तो ट्राई कीजिए कि हाइलाइटर आप कम से कम यूज़ करें, सटल हाइलाइटर्स यूज़ कीजिए। उससे क्या होता है, आपका फेस ज़्यादा नेचुरल लगता है, बहुत ज़्यादा बैम लुक नहीं आता है। तो मैंने इस तरह से फेस पे हाइलाइटर यूज़ किया, किया है। लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करी हूँ एन वाई बे का dual matte lipstick shade number five. तो मैंने रेड कलर यूज़ किया है। आप चाहें तो, क्योंकि आपका आई makeup बोल्ड है तो आप न्यूड लिपस्टिक पे भी स्विच कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे वेडिंग पर्पज़ के लिए ही यहाँ पे बोल्ड रेड कलर यूज़ किया है क्योंकि वेडिंग्स में सभी लोगों को एक डार्क शेड अप्लाई करना बहुत अच्छा लगता है, मोस्टली मैंने देखा है लोगों को, तो मैंने इसको यूज़ किया है। फिर मैंने पर्पल की लिक्विड लिपस्टिक यूज़ की है शेड नंबर वन, अपने लिपस्टिक को और लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए और रेड कलर को इंटेंसिफाई करने के लिए मैंने इस कलर को यूज़ किया है। एंड इसके बाद मैंने कुछ ज्वेलरी वेयर की है, एक छोटी सी बिंदी लगाई लगाई है एंड इसके साथ ही मेरा makeup लुक कंप्लीट होता है। ओके सॉरी, तो मैंने यहाँ पे makeup फिक्सर भी यूज़ किया which is from Blue Heaven. अगर आप makeup फिक्सर यूज़ करते हैं ना तो आपके फेस के makeup को बहुत अच्छी तरह से ये मेल्ट करके और नेचुरल वाला फिनिश देता है, साथ ही आपका makeup लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है। तो कोशिश कीजिए कि अगर आप कोई ओकेजन में जा रहे हैं तो makeup फिक्सर ज़रूर अप्लाई किए करें।
तो ये मेरा एक्चुअली में लास्ट स्टेप था। Now this is my complete makeup look. Comment करके ज़रूर बताइएगा आपको इस तरह का लुक कैसा लग रहा है। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोगों के लिए मैं अब हमेशा ही रेगुलर वीडियोस अपलोड करूँगी, मैं वापस आ गई हूँ, दैट्स वाई। तो यस, आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.